नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ कि सब अच्छे होंगे। UPPCS RO ARO की प्रीलिम्स की एग्जाम की तैयारी करने वाले सभी भावी योद्धाओं को मेरा प्रेमपूर्वक नमस्कार। देखिएगा, री एग्जाम होने की वजह से आपके पास जो भी अभी तक प्रीलिम्स को लेते हुए या मेंस को लेकर कमी रह चुकी होंगी, आप सही पथ पर चलते हुए अपनी तैयारी को आगे लेके चल रहे होंगे। लेकिन तैयारी के लिए तीन चार बातें बहुत ज़रूरी होती हैं। पहले किसी टॉपिक पर आपकी पकड़ कैसी है, यानी आपके कंसेप्ट कितने रेडी हैं, उसके बाद आपने उसका रिवीजन कैसे कर रखा है, और जो तीसरा चरण होता है उसको हम लोग कह सकते हैं टेस्ट सीरीज कैसा है, यानी बेसिक नॉलेज कैसी है, एडवांस नॉलेज कैसी है, और उसके बाद आपने टेस्ट कैसे परफॉर्मेंस के रूप में लगा रखे हैं, यानी उन टेस्टों में पीवाईक्यू भी आ जाएंगे और साथ में कहा जाए तो कुछ एडवांस क्वेश्चन जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण टॉपिक पर आपके सामने रखे जाते हैं। लास्ट सेशन आपने देखा भी होगा, UPPCS RO को लेकर हमने टेस्ट सीरीज जो चलाई थी आपके लिए कभी को काफ़ी कारगर साबित हुई। इसी क्रम में देखते हुए आप सभी के लिए आ, ये सच है कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन कैसे है इसके बारे में चर्चा करूंगा। आपके लिए सबके लिए जो है यहाँ पर RO ARO के लिए प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। जैसा कि आप ये जान सकते हैं कि प्रीलिम्स की तैयारी करने के लिए अगर हम अब जो समय देखें तो जैसा कि आपको ज्ञात है कि एग्जाम जो है अगस्त के लास्ट वीक या सितंबर के फर्स्ट वीक में होने की संभावना है और संभवतः जो वैकेंसी है कुछ लगभग कहा जाए तो वृद्धि होने के चांस है, जैसा कि आपको कैलेंडर में ये निहित अप्रैल के अंतिम माह अंतिम सप्ताह तक देखने को मिल भी जाएगा। तो अगर हम प्रॉपर वे में बताएं तो आपको तैयारी के लिए अब प्री कम मेंस की तैयारी करनी चाहिए, जैसा कि आप इसके पीछे, क्योंकि एग्जाम दे चुके थे और आप एग्जाम अगर दे चुके हैं तो आपने कहीं ना कहीं प्रीलिम्स की जीएस को और ये हिंदी को आपने बड़े आराम से सहनता से सहजता से पढ़ने का प्रयास किया होगा। लेकिन अब आप इस जीएस को देखेंगे तो यहाँ बेशक 140 क्वेश्चन आते हैं और यहाँ 120 क्वेश्चन आते हैं, लेकिन इन दोनों का ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट है, वही आयोग रहेगा, वही सब पेपर है। तो यानी इस जीएस को इस जीएस के साथ लिंक करके पढ़ने का प्रयास करिएगा। ये जो हिंदी है, इस हिंदी के जो छह खंड हैं, इसमें से अगर देखा जाए तो इनमें से भी पांच खंड आपको देखने को इस जीएस में मिल, हिंदी मिल जाते हैं। तो यानी यहाँ पर जो साठ नंबर, साठ, साठ नंबर की हिंदी आती है, इसकी साठ नंबर की हिंदी से आपस में इंटरलिंक है। तो अंतराल क्या हुआ? अंतराल सिर्फ वो हुआ हिंदी के उस पार्ट में जो कि पत्र लेखन का पार्ट है, हिंदी के मेंस के उस पार्ट में जो कि एक एसे का पार्ट है। तो इनको भी साथ लेके चलना। तो अब आपको अगर RO ARO में सफलता प्राप्त करनी है तो अपनी बेहतर तैयारी को कहीं ना कहीं एक आयाम देना पड़ेगा। उस आयाम में आपके लिए मैं लेके आ चुका हूं जहां पर टेस्ट सीरीज क्यों जरूरी है। तो यानी कह सकते हैं कि जो जीएस का वन पेपर, जीएस का जो सेकंड पेपर जिसको हम लोग हिंदी कह सकते हैं, 140 क्वेश्चन, 60 क्वेश्चन, यानी इन्हीं के लिए आपके लिए टेस्ट ऑफ एक शेड्यूल बनाया गया। क्या रखा गया इसके बारे में समझने का प्रयास कर सकते हैं। यदि आप अगर देखें तो हमने आपके लिए कंप्लीटली RO ARO के लिए यहां पर कहा जाए प्रीलिम्स के लिए लगभग 50 टेस्ट का एक टारगेट सेट किया है कि यदि बच्चा टॉपिक वाइज कह सकते हैं कि सब्जेक्ट टेस्ट दे दे, जैसे हिंदी के छह टॉपिक हैं, अगर विलोम शब्द के दो टेस्ट, पर्यायवाची के अनेकार्थी शब्दों के डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के दो दो टेस्ट हो जाए तो यानी कह सकते हैं कि सब्जेक्ट वाइज यानी टॉपिक वाइज भी आप यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ बारह टेस्ट हिंदी के दे पाएँगे। साथ में इसी के हमने आठ टेस्ट रखे हैं फुल लेंथ में, तो यानी कह सकते हैं कि आप बीस टेस्ट आप ओनली हिंदी के दे पाएँगे। यानी अगर इतना मल्टीपल प्रयास कर लेंगे तो सोचिएगा वो क्वेश्चनों से आप अवगत हो पाएँगे जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसी क्रम में अगर आप यहाँ देखेंगे तो सामान्य अध्ययन के भी मैंने लगभग बीस टेस्ट रखे हैं, जहाँ पर अगर बीस से लेकर तीस टेस्ट रखे गए हैं तो आप देख सकते हैं कि बीस टेस्ट तो मैंने यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज रखे गए हैं, जो कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा। पॉलिटी के दो टेस्ट, इकोनॉमी के दो, ज्योग्राफी के, हिस्ट्री के, साइंस के, एसेंसेस के, यूपी स्पेशल का। ये वो खंड है जो एक प्रीलिम्स की एग्जाम की दृष्टि से 140 क्वेश्चन लेके बैठा हुआ है। अगर इनका मल्टीपल वाइज रिवीजन कर लेंगे तो आप सोचिएगा कि आपका जो नॉलेज है आपको उसको रिवीजन में कैसे परफॉर्मेंस अच्छे तरीके से कर पाएंगे। इसी क्रम में देखेंगे तो फुल लेंथ टेस्ट भी हमने आठ से दस के आसपास रखे गए हैं। तो एक प्रोग्राम है जो आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके रूप में अगर हम लोग देखेंगे तो अभी इसका डिबेट डिस्कशन करने का उचित तो हमारा ये है कि हमने एक डेट फाइनल कर दी गई है। इस डेट से इस प्रकार से टेस्ट हो रहा है, जिसे टेस्ट शेड्यूल कह सकता हूँ। यदि आप टेस्ट दे रहे हैं तो इस टेस्ट के अंदर ऑल इंडिया रैंक, यानी कह सकते हैं कि अगर ऑल इंडिया में कोई विद्यार्थी या ऑल ऑल वर्ल्ड में कोई विद्यार्थी कहीं बैठा हुआ है, अगर टेस्ट दे रहा है तो उसमें आपकी रैंक डिसाइड हो जाएगी। साथ में यहाँ डिटेल एनालिटिकल और सॉल्यूशन होगा, लेटेस्ट पैटर्न पर सारे क्वेश्चन होंगे, अनलिमिटेड री Attempt कर सकते हैं। अगर मान लीजिएगा आपने कोई एक टेस्ट दिया गया तो उसको कितनी बार भी आप Attempt कर सकते हैं, ऐसे ऐसा नहीं कि उसको एक बार करके वो क्लोज हो जाएगा। And get detail solution for the all test, सारे जितने भी सॉल्यूशन होंगे इंग्लिश में भी होंगे, हिंदी में भी होंगे, दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पर टेस्ट मिलेगा, दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पर एक प्रकार डिटेल सॉल्यूशन मिलेगा। साथ में question created by the expert, ये नहीं कि यहाँ से उठाया वहाँ से उठाया, लेकिन एक टीम एक्सपर्ट हमारी बनाई गई है जो कि एक प्रकार से टेस्ट को फॉर्मेशन कर रही है, फॉर्मेट कर रही है, वही टेस्ट के माध्यम से इसको एक प्रकार से एग्जाम के पैटर्न बनाए जाएंगे। तीसरी बात निकल के आती है, जो सिलेबस है RO ARO का, प्रीलिम्स का और हिंदी का, उन दोनों के जितने भी पॉइंट हैं सारे सिलेबस को कवर किया जाएगा प्रत्येक टेस्ट में, और इंटरलिंक करके टेस्टों को डिजाइन किया गया है। कंप्लीट जो कह सकते हैं ऑल ओवर इंडिया में आप इसको एग्जाम के लाइकली इन्वायरमेंटल के रूप में आप उसमें माहौल में उसी जैसा हम एग्जाम फॉर्मेट में बैठ के दो घंटे एग्जाम देते हैं उसी फॉर्मेट में आप यहाँ पर दे पाएंगे। बात करते हैं get complete analysis with the all India rank. तो अगर जितने भी रैंक हैं आपकी वो आएगी, आपका परसेंटेज कितना है, आपका कितना कटा है, कितना निगेटिव मार्किंग है, एवरीथिंग इज here आपको प्रेजेंट किया जाएगा। बात करते हैं यहाँ पर कि अगर UPPCS RO ARO की अगर बात करें तो लगभग नौ खंडों में इसके सिलेबस को डिफाइन कर रखा है। जैसा कि ये एक फॉर्मेट है जिसमें अगर इसको खंडों में कन्वर्ट करें तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, यही सब पार्ट जो मैं अभी थोड़ी देर पहले आपकी चर्चाओं को विषय कर रहा था। अगर बात करेंगे यहाँ से कि अगर प्रीलिम्स के लिए ये है, हिंदी के लिए ये है, लेकिन टेस्ट सीरीज क्या करती है? टेस्ट सीरीज एक प्रकार से कह सकते हैं आपके जो आप कैंडिडेट हैं उसके टेबल से लेकर रिवीजन के बीच की योजना बना देती है कि अगर हमें रिवीजन करना है तो कहाँ करना है, कैसे करना है, ये टेस्ट सीरीज के माध्यम से आप एक प्रकार से निकाल पाते हैं।
बात करें यहाँ से परीक्षा पैटर्न के आधार पर, पाठ्यक्रम के आधार पर कहीं ना कहीं जो बिंदु खुद को तैयार करने के लिए आप उसको एक इंट्रोड्यूस कर पाते हैं कि अच्छा हमारा ये टॉपिक अभी वीक है, इस पर हमें भी काम करना है। साथ में अपने समय प्रबंधन का और सटीकता में सुधार करने का आपको अवसर मिल जाता है कि अच्छा हमारे ये कुछ ऐसी ऐसी मैनेजमेंट चीज़ें यहाँ निकल के आ जाती हैं। बात करेंगे परीक्षा के अंकन करने की आपकी जो आदत है वो डाल दी जाती है कि भाई एग्जाम की दृष्टि से हमें किस प्रकार से अपने आप को तैयार करना है। आप एक प्रकार से बहुत सारा ज्ञान इकट्ठा करते चले जाओ, लेकिन आपको रिप्रेजेंट करने का टाइम मैनेजमेंट नहीं आता, रिप्रेजेंट करने की कला नहीं आती, किस प्रकार क्वेश्चन को टैकल करते हैं अगर वो नहीं आता, तो जरूरी मान के चलिएगा तो हम सर्वोत्तम टेस्ट के रूप से हम चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। तो ये एक शेड्यूल मैंने जारी कर दिया गया है कि ये RO ARO का प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज जो री एग्जाम है, इसका हमने स्टार्टिंग कर दिया गया पंद्रह अप्रैल से। पंद्रह अप्रैल में टेस्ट है, फिर बीस में, फिर पच्चीस में, फिर तीस में, फिर यहाँ पर अप्रैल अप्रैल में पाँच पाँच दिन का गैप हमने रखा है, चार दिन का। लेकिन जैसे ही आप मई में कन्वर्ट हो जाएंगे तो यहाँ पर मई में देखा जाए तो तीन तीन दिन का कन्वर्ट टाइम हो जाएगा। ऐसे ही जून में जाओगे दो दिन का कन्वर्ट। तो ये शेड्यूल सेट किया गया है। पहले पॉलिटी का वन टेस्ट है, उसका विलोम शब्द का टेस्ट है, पॉलिटी का टू टेस्ट है, विलोम शब्द का टू टेस्ट है, इकोनॉमी का वन टेस्ट है, वाक्य वर्तनी का शुद्ध ये सेकंड टेस्ट है। यानी आप देख पा रहे होंगे कि हमने विलोम शब्द के दो टेस्ट, पॉलिटी के दो टेस्ट इंटरलिंक करके चीजों को, इकोनॉमी के दो टेस्ट हैं, वाक्य वर्तनी के दो टेस्ट हैं, ज्योग्राफी के दो टेस्ट हैं, अनेकार्थी शब्द हैं। कब होगा तो डेट तक इसमें डिफाइन किया गया। जो बच्चों ने अगर इनरोल कर लिया है इस बैच के अंतर्गत, उनको ऑटोमेटिकली ये एक टेबल जो है मिल जाएगा। ऐसे ही आगे चलते हैं तो जून में टेस्ट है किसका, हिस्ट्री का। देखो हिस्ट्री का वन टेस्ट, हिस्ट्री का टू टेस्ट, साइंस का वन, साइंस का टू टेस्ट, ऐसे ही इन्वायरमेंटल का टू टेस्ट यहाँ से। तो एक शेड्यूल फॉर्मेट जारी कर दिया गया जो कि यहाँ पर छह जून को, नौ जून को, बारह जून को, पंद्रह जून को, एक एक करके डेट को डाल दिया गया है। तो इसके अनुकूल टेस्ट होने वाले हैं जहां पर आपको वन टू वन करके चीज़ें यहाँ पर मिलती चली जाएंगी। और यहाँ पर लगभग देखा जाए तो फुल लेंथ टेस्ट को भी हिंदी और जीएस दोनों को रखा गया। तो यानी ये आधार है जो कि हमने इसको टेस्ट को स्टार्टिंग कर रहे हैं पंद्रह अप्रैल से। तो पहला टेस्ट जो होगा पंद्रह अप्रैल में होगा। यदि आप इन टेस्टों के साथ देखिएगा, सिमिलर वे में कहा जाए सफलता के लिए तीन चीज़ें बहुत जरूरी हैं। पहली चीज़ की अगर मैं बात करूंगा तो आपके पास ये जो खंड है पूरा, आपके पास कंसेप्ट कितना बेहतर है। अगर आप कंसेप्ट बेहतर कर लिए आप लोग, यानी कह सकते हैं जीएस पर आपकी पकड़ कैसी है, हिंदी पर आपकी पकड़ कैसी है, आपके पास लेटर राइटिंग कैसा है और आपके पास एसे कैसा है, it is a part of the concept. And I think ये कंसेप्ट अगर बेहतर है तो आपने रिवीजन कैसे कर रखा है, आपने प्रैक्टिस कैसे कर रखी है, ये इंपॉर्टेंट है। और तीसरा चरण जो निकल के आता है वो आता है टेस्ट सीरीज। तो यदि ये सारी चीज़ें एक साथ करना चाहते हैं तो आपको ये टेस्ट सीरीज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है। आपको सिर्फ और सिर्फ RO ARO के प्री और मेंस की अगर आप तैयारी कर रहे हैं कंप्लीटली एक साथ, तो डेडिकेट करके हम हमारी टीम के साथ, जहां पर आप पॉलिटी, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी और हिस्ट्री आप मुझसे कर पाएंगे, ज्योग्राफी के लिए अलग सर हैं एंड साइंस के लिए अलग सर हैं, तो यानी तीन लोग तो जीएस पे कवर कर रहे हैं, बाकी आप हिंदी के दो खंड के हैं, एक खंड को मैं डील कर रहा हूँ, एक खंड को और कोई डील करेंगे, ऐसे ही ऐसे को आप मुझसे डील कर पाएंगे। तो RO ARO की तैयारी आप हमारे साथ मिलकर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कंसेप्ट भी मिल रहा है, आपको रिवीजन भी मिल रहा है, आपको यहाँ पर टेस्ट भी मिल रहा है और एक कंसेप्ट फाउंडेशन क्लास के साथ में प्री कम मेंस का मिल रहा है। और ये फीस इसकी मात्र अभी कुछ बच्चों के सिर्फ सेवन डबल नाइन की गई है, जहां पर आपको अगर जिन लोगों ने अभी तक नहीं लिया है अभी भी इसको ऑफर का लाभ उठा सकते हैं सेवन डबल नाइन। इसके बाद इसकी फीस को हम इंक्रीज कर देंगे, जो कि हंड्रेड सीटों का हमारा टारगेट है कि इसमें इतनी ही सीटें हम लोग रिजर्व करेंगे। तो इसके अंतर्गत आपको जो फोर्टी फाइव लगभग फिफ्टी टेस्ट हैं वो आपको मिलेंगे। यहाँ रिविजन फॉर्मेट में आपको यहाँ पर क्लासेस मिलेंगे, साथ में जो कंसेप्ट वाली क्लासेस हैं, चाहे वो प्री की हो, चाहे मेंस की हो, हिंदी की, पत्र लेखन की हो, एसे की हो, सब कुछ इसमें अवेलेबल है। तो अगर यहाँ पर आपको करना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना, एलबी लर्निंग एप्लीकेशन ये रहा इंटरफेस, आपको जाना है यहाँ पे। जाने के बाद आपको ऐसा दिखाई देगा, जैसा ऐसा दिखाई देगा तो आप देखेंगे तो यहाँ पर आप किसी भी जाएंगे कोर्स में और कोर्स में परचेज कोर्स में जाने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, आप इसके साथ जा सकते हैं। ये रहा आपके पास यहाँ से RO ARO का प्री कम मेन सेवन डबल नाइन में आपको इसके साथ आप सिर्फ ये टेस्ट सीरीज भी, कंसेप्ट भी, सब कुछ यहाँ से प्राप्त कर पाएंगे। दूसरी बात, अगर आपको लगता है सिर्फ हमें टेस्ट सीरीज ही ज्वाइन करनी है तो आप यहाँ से जा सकते हैं और ये रहा आपके पास RO ARO का प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज जो थ्री डबल नाइन का ओनली मिलेगा, यानी पचास टेस्ट आपको थ्री डबल नाइन में मिल रहे हैं ओनली। अगर आप टेस्ट परचेज करना चाहते हैं तो ये आपके पास टेस्ट भी परचेज कर सकते हैं। यदि आपको सिर्फ एक कंप्लीटली चीज़ें करनी है तो सेवन डबल नाइन में आपको कंप्लीटली चीज़ें मिल जाएंगी। तो देरी किस बात की है, आप जाइएगा और जाके अपने आप को इनरोल कर लीजिएगा। तो यानी ये जो टेस्ट सीरीज है ये सभी के लिए हमने फ्री कर रखी है, लेकिन आपको यहाँ सिर्फ एक चीज़ों को बाउंड करने के लिए प्रॉपर वे में अपनी रणनीति से आप पढ़ाई कर सकें, प्रॉपर वे में चीज़ें कर सकें, एक सर्विस कोर्स के रूप में या फिर आपको एक प्रकार से ऐसे डेडिकेट करके चीज़ों को लेकर चलने के रूप में आपको सिर्फ एक बैच में कन्वर्ट किया जा रहा है। या कह सकते हैं कि एग्जाम्पल बेस पे कह सकते हैं कि आपको यहाँ कंसेप्ट भी, आपको रिवीजन भी, आपको टेस्ट भी, आपको प्रीलिम से लेकर मेंस तक कहीं भटकने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी यदि आप इसके साथ जाते हैं। तो ये सभी के लिए निःशुल्क है, जहां पर एक प्रकार से अगर पचास टेस्ट अगर एक कोर्स टेस्ट की कीमत भी आप लगा सकते हैं तो आप सोचिएगा पचास टेस्ट की कीमत क्या हो सकती है, इसके बारे में आप देख सकते हैं। तो देख देरी किस बात की है, हंड्रेड सीटों के लिए सिर्फ सेवन डबल नाइन इसकी फीस हम लोगों ने रखी गई है, जहां पर आपको सब कुछ मिल रहा है। उसके बाद स्वतः ही इसकी ऑटोमेटिकली फीस बढ़ जाएगी। तो जाइएगा आज इसको ज्वाइन करके अपनी जर्नी को स्टार्ट करिएगा। और पंद्रह अप्रैल से टेस्ट भी चल रहे हैं और बाकी डेली बेसिस पर इसकी क्लासेस भी रहती हैं, चाहे वो ऐसी क्लास हो, चाहे हिंदी क्लास हो, चाहे यहाँ पर जीएस का पार्ट क्यों ना हो। तो जाइएगा, एंजॉय करिएगा। All the best, love you, love you, bye bye, take care.